Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो जैसा कि आपको पता है कि बीपीएससी किसी भी एग्जाम से रिलेटेड जो भी अपडेट होता है, साथ में जो भी क्लासेस होती हैं आपको मेरे चैनल से मिल जाती हैं, तो आप चैनल से जुड़े रहें क्योंकि अभी आपको पता है कि एग्जाम होने वाला है टीआरई थ्री का। एंड सबसे बड़ा सवाल यही था कि क्या अपीयरिंग वाले अभ्यर्थियों को मौका मिलेगा। तो इस पर एक ऑफिशियल नोटिस आई है और डीएलएड दो हज़ार बाईस चौबीस या जिसका द्वितीय सत्र का पेपर है, जिसका फाइनल पेपर है, वो कराने, वो जल्द कराने के लिए जो है ऑफिशियल लेटर जारी हो चुका है ताकि वो bpsc tre में शामिल हो सकें। क्योंकि के, के के पाठक सर ने पहले ही बोला था कि जितने भी डीएलएड वाले हैं उन सभी का पेपर हम पहले करा लेंगे ताकि सभी को मौका मिले। तो एक बहुत अच्छा कदम है कि आप अभ्यर्थियों के बारे में सोच के सारी चीज़ें कर रहे हो, नहीं तो कई जगह पे तो नौकरी के बारे में कोई सोच ही नहीं रहा है। वहीं पर बीएड से रिलेटेड भी एक इन्फॉर्मेशन आई है कि आप पीआरटी में हैं तो बने रहें। साथ में बीएड अभ्यर्थियों से रिलेटेड आवश्यक सूचना भी जारी हुई है। तो जो भी अपडेट होगा आपको मेरे चैनल से बताया जाएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको ऐसे ही जो है वीडियोस जो भी अपडेट आता है वो मिलता रहे। सबसे पहले तो जो बीएड से रिलेटेड एक ऑफिशियल नोटिस आई है और इसमें बहुत सारे लोग जो हैं कुछ कुछ गलत इन्फॉर्मेशन भी दे रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हो ये आया है रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया और यहाँ पर क्लियरली देखो लिखा हुआ है कि in order to upgrade the competency of teachers, teachers की कॉम्पिटेंसी को अपग्रेड करने के लिए जो एनसीटी है उसने लॉन्च किया है integrated teacher education programme under the new education policy NEP के under, in which the duration of BEd programme has been increased from two years from two years to four years. मतलब कि इसी लाइन को देखकर मिस इंटरप्ट कर दिया है। देखो बीएड का जो प्रोग्राम है ना उसको इंक्रीज कर दिया गया है दो साल के बजाय अब चार साल। And distinguish giving approval of two years BEd programme from the academic session, तो ये दो हज़ार तेईस चौबीस, ठीक है। दिस मतलब अब जो नए सेशन स्टार्ट होंगे। This council has decided not to grant new, new approval to any institutions for running two years BEd special education programme from the academic session चौबीस पच्चीस। The council is the program of developing a new training program of the pattern of NCT soon as per NEP 2020। और यहाँ पर आप नीचे भी देख सकते हो लिखा है कि all the institutions, college, universities who desire to run the integrated BEd special education of 4 year duration teacher education program may apply afresh for the next academic session once the online portal is open. तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये स्पेशल एजुकेशन जो बीएड होता है ना उसकी बात हो रही है। जो आप लोग नॉर्मल बीएड करते हो ना वो अभी भी दो साल है, लेकिन जो स्पेशल एजुकेशन बीएड की बात हो रही है वो आपका चार साल का हो जाएगा। जो भी नए एडमिशन्स, नए पोर्टल ऑन होंगे तो वहाँ पे अब आपको स्पेशल एजुकेशन वाला जो बीएड है वो फोर ईयर्स का करना है, ठीक है। तो ये एक नया बदलाव हुआ है। बाकी जो बीएड आप लोग किए हैं ना या फिर जो लोग करना चाहते हैं नॉर्मल, वो तो अभी भी वैसा ही है, दो साल का ही है। स्पेशल एजुकेशन तो आप समझते हो ना, जो डी ई डी एड भी होता है जहाँ पे स्पेशल एजुकेशन के टीचर्स बनते हैं, स्पेशल एजुकेशन वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए, स्पेशल नीड्स वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए, उसकी बात हो रही है।
बाकी आप यहाँ पर देखो, जैसा कि आपको पता है कि छठे चरण में वन टू फाइव में बीएड वाले भी शामिल हैं और बहुत ज़्यादा परेशान थे। तो अभी आया है कि पाँचवीं कक्षा तक तक के बीएड नियोजित शिक्षक फिलहाल बने रहेंगे। ऐसे दस हज़ार शिक्षकों की नौकरी बचाने की तैयारी में सरकार जुट गई है और पटना हाईकोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में दी जाएगी चुनौती। ठीक है, राज्य में पहली से पांचवी कक्षा के बीएड योग्यताधारी नियोजित शिक्षक फिलहाल बने रहें। ऐसे शिक्षकों को सेवा में बनाए रखने के लिए पटना उच्च न्यायालय के फैसले को राज्य सरकार द्वारा सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी जाएगी। इस संबंध में शिक्षा विभाग द्वारा महाधिवक्ता की राय ली जा चुकी है। तो सुप्रीम कोर्ट में बहुत जल्द एसएलपी दायर करेगी सरकार। शिक्षा विभाग से मिली जानकारी के अकॉर्डिंग जो महाधिवक्ता हैं पीके शाही ने राज्य सरकार को सर्वोच्च न्यायालय में एसएलपी दायर का सुझाव दिया है। इस पर शिक्षा विभाग के यहाँ पर देखो लिखा है, स्तर पर सैद्धांतिक सहमति पहले ही बन चुकी थी। बीएड योग्यताधारी जो छठे चरण में है वो पहले से पांच में बने रहेंगे। ऐसे शिक्षकों की संख्या दस हजार के आसपास है। पटना हाईकोर्ट ने तो दिया ही था कि छठे चरण में जो नियोजित पहली से पांचवी कक्षा के बीएड योग्यताधारी दस हजार हैं वो मतलब कि वो अयोग्य हैं। तब से बहुत सारे अभ्यर्थी परेशान हो गए थे। तो इसी वजह से ये मामला आपको पता है कि पटना उच्च न्यायालय ने सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के आलोक में 6 दिसंबर 2023 के अपने न्यायाधीश में स्पष्ट किया कि राज्य में प्राथमिक विद्यालयों में बीएड डिग्री धारक शिक्षक के रूप में नियुक्त करने के योग्य नहीं होंगे। इन विद्यालयों में बीएड उम्मीदवारों को शिक्षक के तौर पर नियुक्ति पर विचार नहीं किया जा सकता है। न्यायालय ने यह भी कहा कि नियुक्त शिक्षकों के मामले में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी एनसीटी के वर्ष 2010 ओरिजिनल अधिसूचना के अनुसार योग्य उम्मीदवार की नियुक्ति बरकरार रह सकती है और की गई नियुक्ति के मामले में फिर से काम करना होगा। उच्च न्यायालय को बताया गया था कि 28 जून 2018 को एनसीटी द्वारा जारी अधिसूचना को चुनौती दी गई थी, जिसमें प्राथमिक कक्षाओं में बीए डिग्री धारक शिक्षकों को योग्य माना गया। इसी अधिसूचना को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देवेश शर्मा बनाम केंद्र सरकार के मामले में दी गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने इसको रद्द कर दिया और 28 जून 2018 का जो अधिसूचना जारी हुआ था, जिसमें बीएड वाले वन टू फाइव में बन सकते हैं, उसको खारिज कर दिया था। ठीक है, और ये भी कहा गया था कि आप छः महीने के अंदर ब्रिज कोर्स करा सकते हो, बट ब्रिज कोर्स तो अभी तक हुआ भी नहीं है। तो ये एक तरीके से आया है। तो आप सभी के बचाव के लिए पांचवी कक्षा तक बीएड नियोजित शिक्षक बने रहें अपने जो कार्यरत हैं, उनके लिए सरकार एसएलपी दायर करने वाली है सुप्रीम कोर्ट में। ठीक है, बाकी आप यहाँ पर देख सकते हो, ये देखिए क्लियरली इन्होंने मेंशन किया है बिहार में बिहार विद्यालय, देखिए डीएलएड सत्र 2022-24 के विद्यार्थियों का द्वितीय वर्ष एवं 23-25 के विद्यार्थियों का प्रथम वर्ष की परीक्षा आयोजित करते हुए जुलाई 2024 तक इन दोनों परीक्षाओं का परीक्षाफल जारी करना है। मतलब जुलाई में, क्योंकि आपको पता है जुलाई से फॉर्म भरे जा सकते हैं। यहाँ पर यह भी लिखा है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा चार बार को चार बारह दो हज़ार तेईस को वर्ष 2024 में आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं का वार्षिक कैलेंडर जारी किया गया था। इसके तहत डीएलएड सत्र बाईस चौबीस द्वितीय वर्ष द्वितीय वर्ष और तेईस पच्चीस का प्रथम वर्ष की परीक्षा आयोजित करने के संबंध में अलग अलग डेट आई थी। अब इनका जो है परीक्षाफल प्रकाशन सितंबर दो हज़ार मतलब कि ये जो एग्जाम होने वाला था ना डीएलएड का, वो सितंबर में आता है इसका रिजल्ट, तो इसमें संशोधन कर दिया गया है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपको पता है कि अगस्त में तृतीय चरण के शिक्षक भर्ती का परीक्षा होना है, तो इसी को मद्देनजर समिति द्वारा उक्त तिथियों में परिवर्तन किया गया है कि आप जुलाई तक डीएलएड द्वितीय सत्र एंड फाइनल इनका रिजल्ट जारी कीजिए, ताकि सभी पात्र विद्यार्थी अगस्त माह में जो परीक्षा हो उसमें सम्मिलित हो सकें। एक बहुत ही अच्छा कदम है इनके द्वारा। आप खुद देखो कि पहले इन्होंने डेट सितंबर का रखा था मंथ, और अब इन्होंने जुलाई कर दिया है। यहाँ पर देख सकते हो आप, इन्होंने डेट में भी चेंज किया है। ये देखिए, पूर्व में निर्धारित था ना आपका, अब ये चेंज कर दिया गया है चौबीस एक दो हज़ार चौबीस से छः फरवरी तक। साथ में जो डी, ये देखिए इनका भी डेट चेंज हो चुका है सत्ताईस फरवरी। ये सारे डेट चेंज हो चुके हैं। कहाँ पहले ये सितंबर में होने वाला था, अब ये सारे डेट चेंज हो चुके हैं। तो जितने भी डीएलएड वाले हैं आप अपना देख लीजिएगा कि आपका कब पेपर होने वाला है, उसके अकॉर्डिंग आप अपना बीपीएससी का भी प्रिपरेशन करना, क्योंकि अगर बिहार गवर्नमेंट के द्वारा ये आपको एक अपॉर्चुनिटी दी जा रही है कि हम टीआरई थ्री के कारण, शिक्षक भर्ती के कारण आपको शामिल किया जा रहा है, तो ये बहुत अच्छा डिसीजन है कि सभी को शामिल किया जा रहा है। एटलीस्ट जो भी पास होते जाएंगे उनको जॉब मिलती जाएगी, कोई बचा ना रहे, ठीक है। तो इस तरीके से इन्होंने एक कदम उठाया है। बाकी जो भी चीज़ें होंगी आपको मेरे चैनल से बता दिया जाएगा। और मैं पहले भी मैंने बोला है कि टीआरई थ्री आपका एक लाख से कम नहीं आएगी। टीआरई थ्री की वैकेंसीज जितने भी ctet वाले हैं, डीएलएड वाले हैं, बीएड वाले हैं, सभी को मौका मिलेगा। One two five, six to eight, नौ से दस, ग्यारह से बारह में। और बीएड वाले जो हैं उनके लिए तो गवर्नमेंट जा ही रही है एसएलपी दायर करने के लिए, स्पेशल लीव पिटीशन। साथ में ये चीज़, ये सूचना आप अपने दोस्तों तक भी पहुंचा दें, क्योंकि बहुत कमेंट आ रहा है कि बीएड हो चुका है चार साल। जी नहीं, स्पेशल एजुकेशन वाला जो बीएड है वो हुआ है, नॉर्मल बीएड अभी भी दो साल का ही है। हाँ, एनईपी में लिखा गया है कि आगे वो अभी उसमें इम्प्लीमेंट होने में काफ़ी समय लगेगा। मैंने बहुत सारे कमेंट देखा कि फिर डीएलएड क्यों चल रहा है, उसको भी बंद कर देना चाहिए, वो भी चार साल का होना चाहिए। तो ये बहुत सारी चीज़ें जो है आपको पता है मिसअंडरस्टैंडिंग या फिर जो लेटर है ये वाला, इसको सही तरीके से ना पढ़ने की वजह से हुआ है। यहाँ पर तो इन्होंने क्लियरली लिखा हुआ है स्पेशल एजुकेशन, ये वाली लाइन कुछ लोगों ने पढ़ के तुरंत अपना माइंड बना लिया, अच्छा ये वाला बीएड होने जा रहा है, B Ed programme increase from two years to four years. तो ये चीज़ें मिस अंडरस्टैंडिंग वाली हैं। बाकी जो भी अपडेट होगा मैं आपको अपने चैनल से बता दूंगी। याद रखना ctet की क्लासेस डेली होती है, तो चैनल से जुड़े रहें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.